इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 26 सितंबर 2021 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोषना करता हूँ कि मैं डर की अपिक्षा, विश्वास को चुनता हूँ मैं इस बात पर ध्यान देता हूँ कि क्या सकारात्मक है और क्या सही है मेरी परिस्थिति के बारे में मैं अपनी उर्जा का उपियोग चिनता करने के लिए नहीं बलकि विश्वास करने के लिए करता हूँ मेरे जीवन में डर का कोई स्थान नहीं है मैं नकारात्मक हतोच साहित करने वाले विचारों पर ध्यान नहीं देता मेरा दिमाग इस बात पर केंद्रित है कि ईश्वर ने मेरे बारे में क्या अपने वचन में प्रतिग्या की है मुझे पता है कि मेरे लिए उसकी योजना सफलता जीत और बहुतायत के लिए है यह मेरी घोषना है दिव्य स्वास्त की स्वीकारोक्ति मैं शैतान के हर जूट और घमंड को देखने या स्वीकार करने से इंकार करता हूं मैं अपनी भौतिक आखों से जो कुछ भी देखता हूं उसे स्वीकार नहीं करता जो परमेश्वर के साश्वत वचन के अनुरूप नहीं है जो मेरे जीवन मेरे स्वास्थ और मेरी भलाई के लिए है मैं केबल वही स्विकार करता हूँ जो वचन मेरे बारे में कहता है और मैं उस वचन की बात करता रहता हूँ मैं जैसा कहूंगा मुझे एशु के नाम पर वही मिलेगा मैं मजबूत हूँ मैं स्वस्त हूँ मैं धन्य हूँ मैं सक्ति साली हूँ मैं अभिशिक्त हूँ मैं स्वतंत्र हूँ मैं ईश्वर को प्रिय हूँ मैं ईश्वर और मानोजाती का कृपा पातर हूँ मैं वही बोलता ला की घरलमें अच्छी जमिन पर लगाया गया है मेरे प्रभू के दरबार में ताड़ के पेड की तरह पनपता हूं मैं मैं हर मौसं में प्रचुर मात्रा और जो कुछ भी मैं एशु के नाम पर करता हूँ संपन्ण हो जाता हूँ एशु के नाम में चीज़े हमेशा मेरे लिए काम कर रही हैं मैं मसीह एशु में हर आध्यात्मिक आशिरवा स्विकार करता हूँ एशु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूँ, मैं आत्मा हूँ, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर मेरते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को आग्या देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पा गिण को था किया क्या मैं अपने मनव भाव से बात करता हूं। मसी के मनव भाव के तरद परिपूर्ण हो जा और मैं तुम्हें ही इश्वर के सग्डद द्वारा संरहेक्र्ट कि अग्या देता हूं। । मैं अब्णे कांड मार्था सनायो और नसों के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मान स्पेशियों और स्नायू बंधन को ताकत बोलता हूं मैं अपने दिल से बड़ी जीवन सक्ति की बात कहता हूं मैं सामाने अर्थात वायू संचार और छिड़काव अनुपात बना रखने के लिए अपने फेफड़ों और उत्को से बात करता हूं मैं अपनी किड्नी को परिपूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़ी जोड और उपास्थी संरेखित मजबूत और दि करते हैं मेरी तवचा एक नए जन्मे बच्चे और इश्वर की संदर्ता के समान चिकनी और स्वस्त है मेरे बाल कोश कड़े हो गए मैं अपने बालों को अपने जगह में रहने की आग्या देता हूं और जहां विकास की आवशक्ता होती है मैं अपने कोश में वृधी जार करता हूं मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस में हैं और अपने कारियों को सामान निरुप से निश्पाजित कर रहा है मेरा पाचनतंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने अब सोशित करने और आत्मसाथ करने मे नियमित रुप से उत्सर्जित होते हैं मेरी प्रजनन प्रणाली प्रयाप्त मात्रा और गतिशिल्ता सुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रही है मेरी प्रजनन प्रणाली समय पर अंडे की कोशिका का उत्पादन कर रही है जन्म तक गुरून की रक्ष और पोशन करती है मेरे शरीर का हर एक अंग हर एक कोशी का ठीक उसी तरह कार्य करता है जिस तरह से ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए रुपांकित किया है येश्व के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी को और कुरुपता को रोकता हूं मेरा पूरा मानोश शरी रचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान मसी येशु में परिपूर्ण है हालेलुया आमेन मैं जानता हूं मैं जानता हूं पिता इसर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पुतर इश्र मुझे प्यार करता है